आज मैं आप लोग के लिए लाया हूँ एक AC वेब सीरीज जो की 2017 में फिल्माई गई थी Money Hist Season 1 जो की एक Spanish Crime Drama Television सीरीज है इस कहानी का में किरेदार होता है एक एसा सक्स जिसकी प्लैनिंग देखकर कोई भी दिवाना हो जाए तो चलिए दोस्तों ले चलता हूँ आपको उस कहानी की ओर सीन सुरू होता है और हमें एक सक्स को दिखाया जाता है इसका नाम होता है प्रोफेसर जो दुनिया की सबसे बड़ी चोरी करने का प्लान बहुत सालों से बना रहा होता है उस एतिहासिक चोरी को अंजाम देने के लिए प्रोफेसर कुछ ऐसे सक्स को चुनता है जो कुछ अलग-अलग कामों में माहिर होते हैं और उनका नाम सहरों के नाम पर रखा जाता है वेन भूंका में नजर आती है टोकियो जो की पहले बहुत सारे चोरी को अंजाम दे चुकी होती है बर्लिन जो की प्रोफेसर का भाई होता है और उस एतिहासिक चोरी का इंचार्ज बनाए जाता है मासको और डैनवेर जो की बाब बेटे की भूमिका में होते हैं जिसमें मासको तीजोरी खोलने में माहिर होता है रियो जो कि हैकिंग के दुनिया का बाधसा होता है पोसलो और हैले सिंग की जिनका दिमाग तो कम पर हाथ जादा चल्दा था क्योंकि दोनों पेसे से पहलवान होते हैं और एक हसीन दर की नारूबी जो कि नकली नोट चापने में एक्सपर्ट होती है कहाने का main element होता है Royal Mint of Spain जहां पर पैसा चापने की मसीन होती है तो Professor और इसकी टीम की planning होती है उसी Royal Mint पर डागा डागा और धेल सारे पैसे चापकर निकल जाना Professor उस एपिहासिक चोरी को अंजाम देने के लिए पांच महिनों तक अपने टीम को training देता है Professor चोरी के दोरान हो सकने वारी सारी गलतियों और उसके result पर deeply study करता है ताकि वे लोग चोरी के दोरान पकरे न जा सके और कोई भी खून खराबा ना हो पाए प्लान के मुतावित Professor की टीम Royal Mint के अंदर पुलिस को बंदी बना नकली पुलिस बन कर घुज जाती है और अंदर मौजूद सभी होस्टेजों को बंदी बना लेती है और Professor बाहर रहकर उस प्लान को अपरेट करने लगता है Professor और इसकी टीम एक दूसरे से लैल लाइन के थरुक कनेक्ट रहते हैं ताकि कोई बातों को हैक कर सुनना सके रोयलमिंट के अंदर उनकी टीम रेड कलर का पुसाक तथा एक खास मास्क पहन लेती है और कैग सारे होस्टेजों को भी वही पुसाक और मास्क पहना देती है ताकि कोई गलती भी हो जाए तो चोरों की पहचान नहीं की जा सके प्रोफेसर का प्लान बिलकुल ट्रैक पर होता है सुरू में ये लोग पुलिस को ये दिखाते हैं कि ये लोग सिर्फ पैसा लूटने आए हैं इसके लिए लोग थोरा पैसा बैग में डाल कर रोयल मिंट से बहा निकलते हैं और पुलिस के उपर हवा में फायर करते हैं पुलिस की जवाबी कारवाई में पुलिस उन पर गोलियां चलाती है जिनमें रियो घायल हो जाता है ये सब प्रोफेसर के प्लान का एक हिस्सा होता है तबी सीन में इंट्री होती है रैकैल का जो की पुलिस इंस्पेक्टर होती है और उसे इस केस का इंचार्ज बनाय जाता है दूसरे सीन में इंस्पेक्टर रैकैल से प्रोफेसर सालवा के नाम से मिलता है और दीरे दीरे उनमें नजदी किया बढ़ने लगती है और उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है रोयल मिंट में मौझूद हो स्टेजों में से एक होती है UK Ambassador की बेटी एलिसन पाकर प्रोफेशर ने खास इसी दिन को चोड़ी के लिए चुना था ता कि वो सरकार से सारी बाते मनवा सके इधर रोयल मिंट में प्रोफेशर का टीन पैस चापना सुरू कर देती है और हर घंटे 8 मिलियन यूरो के हिसाब से पैसा चापने लगते है रोयल मिंट में मुझूद कैदियों में से एलिशन पाकर चुटके से अपना फोन यूज करने की कोशिस करती है पर तभी लियो उसे जाकर रोक लेता है पर पुलिस उस फोन के कैमरे को हैक कर कैमरे की मदद से लियो के चेहरे को देख लेते हैं इधर कैडियों में से एक होता है आर्थूरो जो की रोहल मिंट का मैनेजिंग डिरेक्टर होता है जिसका किसी दूसरे कैडी मोनिका के साथ अफेयर चल रहा होता है आर्थूरो मोनिका से अपना सेकेंडरी फोन लाने को कहता है जो कि उसके ऑफिस में रखा होता है मोनिका उस के पैर पर गोली मारता है ताकि सब को गोली की आवाज सुनकर ये लगे कि उसने उसे मार दिया है फिर वो मोनिका को दूसरे रूम में छुपा देता है इधर पूलिस टोक्यो का चेहरा पहचान कर लेती है और उन्हें फिर टोक्यो और रियो के अफेर के बारे में पता चलता है फिर मास्को और डैनवेर होस्टेज के हाथ में नकली बंदूक और मास्क पहना कर रोयल मिंट के छट पर हवा खाने के बहाने जाते हैं उपर पहुँचकर आर्थूरो को मोनिका के बारे में पता चलता है जिससे वह गुस्सा होकर नकली बंदूक डैनवेर पर तान देत पर इंजल कुछ डॉक्टर के साथ खुद डॉक्टर की बेस में रोयल मिंट के अंदर अर्थूरो को ऑपरेशन करने जाता है और इस दोरान प्रोफेशर की टीम चेकिंग के दोरान डिप्टी इंजल के चसमे को अपने कबजे में लेकर उसमें एक छोटा सा माइक्रोफोन फिट कर देता है, क्योंकि प्रोफेशर को इस डिप्टी इंस्पेक्टर के बारे में पहले से ही पता होता है इसी दोरान रेकेल की पुलिस टीम एक अंडरगाउन टरनल की मदद से अंदर जाने का प्लान बनाती है इनका प्लान यह होता है, कि लुटेरो की पुसाक और मास्क पहन कर उनमें घूल मिल जाना और उनका यह प्लान प्रोफेशर को पता चल जाता है और अपने टीम को वो नए तरह का मास्क पहनने को कह देता है इंजल बाहर जाकर यह बात इंस्पेक्टर को रक्यल को बताता है और उनका अंदर जाने का प्लान फेल हो जाता है मास्को और नेरुबी को मौनिका के जिंदा होने के बारे में पता चलता है और वा बर्लिन को बतानी के बज़ाए डेनवर की मदद करने लगती है जब प्रोफेशर को बर्लिन की मनमानी करने के बारे में पता चलता है तो वा उसे सजा देने को सोचता है तब भी प्रोफेशर को एक और बात के बारे में पता चलता है कि हेल सिंकी ने उनके कार को ठीकाने लगाने के बजाए कबार खाने में बेच दिया है और पुलिस उसी कार की तलास में जुटी हुई है ताकि उस कार से सबूत इकठा कर उनकी पहचान कर सके प्रोफेसर बेचैनी में आकर खुदी उस कार से सबूत मिटाने के लिए उस कबार खाने में घुच जाता है और कार से सबूत मिटा कर बर्लिन के जैकेट को जान बुझकर कार के सीट के पास छोड़ देता है ताकि वो बर्लिन को उसके मनमानी करने की सजाद दे सके पुलिस उस जैकेट की मटन की मदद से बर्लिन के सही आइडेंटिटी के बारे में पता लगा लेती है इधर Raquel सभी कैर्जियों की सही सलाम्ती की जनकारी लेने के लिए प्रोफिशर से आदेश लेकर रोयल मिंट के अंदर आती है Raquel की तरासी के दवरान रियो को एक माईक्रोफ़ोन मिलता है जब रियो उस microphone को खोल कर देखता है तो उसे एक छोटा memory card मिलता है जिसमें रियो के parents का एक recorded message होता है उस message में रियो के parents उसे पुलिस के आगे surrender करने को कहते हैं अगर रियो ने पुलिस की मदद की तो पुलिस उसकी सजा को कम कर देगा पर रियो जानता था कि सिर्फ उन पुलिस वालों की एक चाल है इधर इंस्पेक्टर रकेल रोयल मिंट के अंदर Berlin से मिलता है और उसके साथियों को Berlin की जान लेवा बीमारी के बारे में बताता है कि बस अब वह कुछी दिनों का महमान है इधर डिप्टी इंस्पेक्टर एंजल को रकेल के साथी सालवा पर सकोरने लगता है या सालवा से मिलने उसके बताय हुए घर पर मिलने जाता है और चोड़ी से एक चम्मच चुरा लेता है ताकि वह प्रोफिशर का फिंगर प्रिंट निकाल सके एंजल यह बाँ जाकर इंस्पेक्टर रकेल को बताता है उसका साथी सालवा पर उसे सक है वह कहता है कि सालवा तुम्हारा फैयदा उठाकर हमारी सारी प्लानिंग पहले ही जान लेता है और यही कारण है कि वह हमेशा हम लोगों से एक कदम आगे रहता है पर रकेल को के दौरान साल्वा के ऊपर बंदूग तान देती है और उससे वह अपने गो डाउन में चलने को कहती है ताकि वह कंफर्म कर सके जब रकेल वहां पहुंचती है तो वहां कुछ न पाकर बहुत से रिमिंद्गी महसूस करती है और साल्वा से मां भी मांगती है और फिर दोनों पर मिले फिंगर प्रिंट से मैच खा गया है इससे इंजल का सक हकीकत में बदल जाता है और वह समझ जाता है कि साल्वा ही असली प्रोफेसर है यह बात वह रकेल को बताने के लिए उसे फोन करता है पर रकेल फोन नहीं उठाती इसलिए इंजल रकेल के घर फोन कर एक उसे इलजाइमर, यानि भूलने की बीमारी होती है, इसलिए उस मैसेज को स्टीकी नोट्स पर लिख लेती है, और फिर अपनी बेटी एंजल को बताने के लिए कॉल करती है, पर वो फोन नहीं उठाती, इसलिए Raquel की मा अपने बेटी के वाइफरेंट सालवा के पास फोन करती है और कहती है कि यह मैसेज Raquel को पहुचा दे यह सुनकर प्रोफेसर डर जाता है और वह सबूत मिटाने के लिए Raquel के घर जाता है और उस वाइज मैसेज को डिलीट कर देता है और स्टीकी नोट्स में लिखे मैसेज को भी अपने कबजे में ले लेता है इधर रोयल मिंट के अंदर आर्टूरो को पता चलता है कि मोनिका जिन्दा है पर अब वह डेनवर से प्यार करती है इसलिए वह उन चोरों से बदला लेने की सोचता है और वह सोला कैडियों के साथ भागने का प्लान बनाता है प्लान के तहत एक कैडि रोड से ओसलो के सर पर वार करता है जिससे ओसलो वहीं गिरकर बेहोस हो जाता है और सारे कैडि भागने में कामियाब हो जाते हैं पर किसी तरह अर्टूरो नहीं भाग पाता इधर प्रोफेसर रकेल के घर सबूत मिटा कर उसके मां के साथ दिनर करने लगता है तभी रकेल वहाँ पहुंचती है वो प्रोफेसर को वहाँ देख सर्फ्राइज होती है फिर साथ में दोनों अपने बेड़ू में जाकर बाते करने लगते हैं तभी रकेल की दिमाग की बत्ती जलती है और वही होता है उस सीजन का टर्निंग बॉइंट रकेल सोचती है कि इतनी बड़ी प्लैनिंग को अंजाम देने के लिए उनको किसी जगह की जरुरत परी होगी जहां वे सब ट्रेनिंग कर सके वो अपने पुलिस टीम को फोन करके कहती है कि रोयल मिंट के आज पास सभी एसे घर को धूंडे जहां ट्रेनिंग करने के लिए काफी जगह हो और वह जगह एकांत हो पुलिस रकेल को फोन करे घर के बारे में बताते हैं कि वह सायद उन चोरों का अड़ा हो सकता है फिर रकेल सालवा को साथ लेकर उस जगह पर पहुंच जाती है जब दोनों वहाँ पहुंचते हैं तो रकेल सालवा को बाहर छोर फोरेंसिक टीम के साथ अंदर चली जाती है और सबूत इकठा करने लगती है और इसी के साथ खतम होता है मनी हिस्ट का सीजन वन तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच अगला वीडियो मन हिस्ट सीजन दो में आपके सामने जल दलाओंगा